नमस्कार, मेरा नाम gyaneshwar है और आप देख रहे हैं Live Cities. देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar ने बड़ा ऐलान किया है और यह ऐलान Bihar Police के संदर्भ में है। Nitish kumar ने कहा है कि देखिए, अब मैं किसी भी वक्त बिना बताए बिहार के किसी भी थाने में पहुंच जाऊंगा और देखूंगा क्या हाल है। इसके साथ ही Nitish kumar ने यह भी कहा है कि वे सिर्फ थाना ही नहीं, अधिकारियों के, पुलिस पदाधिकारियों के दफ्तर में भी बिना बताए पहुंचेंगे। तो ये Nitish kumar का बड़ा ऐलान। इसका आशय ये कि Nitish kumar ने मान लिया है कि वक्त आ गया है कि थानों को देखा जाए, थानों का औचक निरीक्षण किया जाए, छापेमारी की जाए, जो पुलिस पदाधिकारी हैं उनके दफ्तरों को भी देखा जाए। देखिए, बिहार में अपराध चर्चा तो होती ही रहती है। Nitish kumar कल पटना में बोल रहे थे और Nitish kumar ने इसके साथ ही पुलिस पदाधिकारियों को कहा कि देखिए, मुझे हैरानी होती है, मुझे परेशानी होती है कि सभी लोग मोबाइल फोन पर ही लगे होते हैं। मोबाइल फोन पर यह पता करना कि वास्तविक लोकेशन कहां है थोड़ा मुश्किल होता है। इसलिए उन्होंने बिहार के डीजीपी आरएस भट्टी की मौजूदगी में कहा कि देखिए, थानों से जो सीनियर पुलिस ऑफिसर्स हैं वे लैंडलाइन पर बात करें ताकि यह पता हो कि थाना में कौन है कौन नहीं है। समय समय पर यह बात होती रहनी चाहिए। इसका मतलब यह भी कि Nitish kumar ने स्पष्ट किया है कि थानों का जो लैंडलाइन नंबर है वह चालू स्थिति में हो। तो देखिए, Nitish kumar अब छापामारी के लिए निकलने को हैं। पिछले दिनों बिहार के डीजीपी आरएस भट्टी भी मुजफ्फरपुर पहुंचे थे, रात को पहुंचे थे। उन्होंने कई जिलों के एसपी से बातचीत की थी और आरएस भट्टी ने जब प्रभार ग्रहण किया था बिहार के डीजीपी का दिल्ली से लौटकर, तो अब भी उन्होंने कहा था कि देखिए, वे बिना बताए उन जिलों में पहुंचेंगे जहां अपराध अधिक है। Nitish kumar ने और क्या कहा? Nitish kumar ने कहा कि देखिए, आपको पैदल बात भी करना चाहिए, अहले सुबह देर रात को देखना चाहिए कहां क्या हो रहा है। तो Nitish kumar का बड़ा निर्देश जो है वह पुलिस पदाधिकारियों को मिला है और Nitish kumar स्वयं को इस बात के लिए तैयार कर रहे हैं कि वे रात को अचानक, दिन में अचानक आते जाते कहीं किसी थाने में पहुंच जाएं और देखें कि थानों की स्थिति क्या है। देखिए, थानों के बारे में शिकायतें रहती हैं कि वहां फरियादी पहुंचते हैं, वहां शिकायत लेकर लोग जाते हैं, उनकी शिकायतें नहीं सुनी जाती हैं। Nitish kumar ने यह भी कहा कि थानों की जो व्यवस्था है उस व्यवस्था में देखिए लॉ एंड ऑर्डर और क्राइम, मतलब जो इन्वेस्टिगेशन है, दोनों के लिए अलग व्यवस्थाएं होनी चाहिए। यह व्यवस्था की भी जा रही है। इधर के दिनों में डीजीपी के निर्देश पर कई जिलों में पटना समेत इस बात की व्यवस्था की गई है कि थानों में अब एक एसएचओ नहीं, दो एसएचओ होंगे, एक एसएचओ और एक एडिशनल एसएचओ। जब एसएचओ थाना से बाहर होंगे तो एडिशनल एसएचओ वहां कामकाज संभालेंगे। इसके बाद यह व्यवस्था भी सुनिश्चित करने को कहा गया है कि जो फरियादी शिकायत लेकर आ रहे हैं उनकी जो शिकायत है वह प्राप्त की जाए और उसकी प्राप्ति की कॉपी शिकायती को भी दी जाए। मतलब एफआईआर आपको करना है यदि शिकायत है और लगता है कि यह एफआईआर के रूप में लिखा जाना चाहिए। यदि आप एफआईआर के रूप में नहीं लिख रहे हैं, कुछ समय के लिए उसे रोकना चाहते हैं, तब भी आपको फरियादी को, शिकायती को यह संतुष्ट करना होगा कि क्या कार्रवाई की गई, एफआईआर नहीं लिए जाने के पीछे क्या वजह रही। तो Nitish kumar बड़ा फैसला किए हैं कि वे थानों की छापेमारी करेंगे, पुलिस पदाधिकारियों के दफ्तर में पहुंचेंगे और यह निर्देश कि सभी थानों का लैंडलाइन काम करता रहे और इस बात की व्यवस्था की जाए कि समय समय पर जो सीनियर ऑफिसर्स हैं वे थानों में लैंडलाइन पर फोन करें। देखिए, उन्होंने फिर से बिहार के डीजीपी आरएस भट्टी के प्रति अपना विश्वास दोहराया है। क्या कहा Nitish kumar ने? Nitish kumar ने कहा कि देखिए, मैंने इन्हें दिल्ली से बुलाकर लाया, ये दिल्ली चले गए थे, मैंने पूछा लौटेंगे, इन्होंने हामी भरी और मुझे विश्वास है ये कर भी रहे हैं कि आरएस भट्टी के रहते हुए किसी अपराधी का बचना, जो अपराध कर रहा है, वह संभव नहीं है और अनावश्यक रूप से किसी को परेशान भी नहीं किया जाएगा, लेकिन अपराधी छूटेंगे नहीं, अपराधी बचेंगे नहीं, यह तय है। तो अब देखना होगा कि वह दिन कौन सा होता है जब Nitish kumar किसी थाने में या किसी पुलिस पदाधिकारी के दफ्तर में अचानक पहुंच जाते हैं और इसके बाद वहां किन तथ्यों की छानबीन करते हैं, क्या पता करते हैं। तो Nitish kumar का बड़ा निर्णय, Nitish kumar का बड़ा ऐलान।